आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें periplaneta americana की डेवलपमेंट के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई हैं और इनमें से इनकरेक्ट कौन सी है ये हमें बताना है। यानी कॉकरोच के बारे में कौन सी स्टेटमेंट गलत है वो यहाँ पे हमें सेलेक्ट करनी है। तो अपने स्टेटमेंट्स को अगर देखें, पहला दिया हुआ है कि एक एवरेज फीमेल 9 से 10 ऊथी के प्रोड्यूस कर सकती है और हर एक में 14 से 16 एग्स होते हैं। ये बिल्कुल सही बात हो जाएगी। हम देखते हैं कि जब फीमेल कॉकरोच एग्स ले करती है तो सिंगल एग ले ना करके वो एक आउटर कवरिंग, जिसको एग कैप्सूल या एग केस हम कहते हैं, उसके अंदर फर्टिलाइज्ड एग्स को प्लेस करके ले करती है। तो ये जो एग कैप्सूल होता है, अगर इसका अपीयरेंस हम देखेंगे तो डार्क कलर का होगा, रेडिश या ब्राउनिश कलर का, थोड़ा ब्लैक कलर का ये हमें दिखेगा। और एक बार में एक एवरेज फीमेल 9 से 10 इस तरह के एग कैप्सूल्स ले कर सकती है और हर एक में 14 से 16 फर्टिलाइज्ड एग्स हमें मिलेंगे। करेक्ट बात हो गई। फिर दिया है कि डेवलपमेंट इसमें पोरोमेटाबोलस होती है। ये भी मेटामॉर्फोसिस का जो टाइप दिया हुआ है हमें, ये सही है। डेवलपमेंट या मेटामॉर्फोसिस वो प्रोसेस होती है जिसके थ्रू जो यंग वंस होते हैं या लार्वा होते हैं वो कई इंटरमीडिएट स्टेजेस से होते हुए अडल्ट में बदलते हैं। और पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट वो है जिसे हम ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस भी कहते हैं, क्योंकि इसमें कई स्टेजेस से होते हुए जो लार्वा होता है, कॉकरोच के केस में निम्फ इसको कहा जाता है, क्योंकि अडल्ट से वैसे तो ये काफ़ी सिमिलर होता है। अगर इसका हम जनरल बॉडी फॉर्म देखें, जनरल अपीयरेंस देखें, तो अडल्ट से काफ़ी कुछ मिलता जुलता ही होगा। इसके अलावा इसका हैबिटेट भी सेम होगा। अगर कॉकरोच टेरेस्ट्रियल होता है तो इसका निम्फ, इसका यंग वन भी टेरेस्ट्रियल ही होता है, और हैबिट्स यानी बिहेवियर भी इसका सिमिलर होगा। बस फ़र्क कुछ फीचर्स में होता है जिसके लिए मेटामॉर्फोसिस की प्रोसेस करनी पड़ती है। पहली चीज़ कि जो निम्फ होता है इसके पास विंग्स नहीं होते, अडल्ट में जब पूरा डेवलप हो जाएगा तभी इसके विंग्स आएंगे। और दूसरी चीज़ कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के स्ट्रक्चर्स हैं या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो इसके सिर्फ अडल्ट में ही वेल डेवलप्ड होते हैं, निम्फ के पास नहीं होते। और बॉडी का प्रपोर्शन भी सही नहीं होता क्योंकि हेड थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है, एब्डोमेन इतना एलोंगेटेड नहीं होता। तो इन्हीं सब कैरेक्टर्स को डेवलप करने के लिए कॉकरोच जैसे और ग्रासहॉपर जैसे जो इंसेक्ट्स हैं उनमें हमें पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट या ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस देखने को मिलती है, जिस प्रोसेस से निम्फ अडल्ट में बदल जाता है। ये भी सही स्टेटमेंट हो गई। फिर दिया है कि निम्फ सात आठ बार मोल्टिंग करता है अडल्ट फॉर्म तक पहुंचने के लिए। ये तो सही बात है कि मोल्टिंग यानी कई सारी स्टेजेस होती हैं बीच में निम्फ के अडल्ट बनने तक, लेकिन सेवन टू एट टाइम्स जो ये लिखा हुआ है ये यहाँ पर सही एस्टिमेट नहीं है। करीब थर्टीन टाइम्स कॉकरोच का यंग वन मोल्टिंग करता है तब वो अडल्ट बन पाता है। लास्ट में हमें दिया है कि next to last nymphal stage यानी जो सेकंड लास्ट स्टेज है इसकी डेवलपमेंट की, उसमें विंग पैड्स होते हैं, पर विंग सिर्फ अडल्ट कॉकरोच के पास होते हैं। सही बात है।
हमने देखा था कि मेन फ़र्क कॉकरोच के निम्फ में और अडल्ट में क्या है कि निम्फ के पास विंग्स नहीं होते। तो जब तक ये फुल्ली अडल्ट में डेवलप नहीं हो जाता, पूरा मैच्योर नहीं हो जाता, तब तक इसके विंग्स फंक्शनल नहीं होते। विंग पैड्स यानी विंग जैसे कुछ वेस्टिजियल स्ट्रक्चर्स इसके पास होते हैं सेकेंड लास्ट स्टेज में या डेवलपमेंट की लेटर स्टेजेस में, लेकिन सिर्फ़ अडल्ट कॉकरोच के पास, यानी जब पूरा मैच्योर हो गया, उसी के पास विंग्स होंगे। ये भी सही बात है। गलत स्टेटमेंट हमें बताना था, वो हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि निम्फ सेवन एट टाइम्स नहीं, बल्कि करीब थर्टीन टाइम्स अपनी मेटामॉर्फोसिस की प्रोसेस में मोल्टिंग करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी कॉकरोच की डेवलपमेंट के बारे में, periplaneta की डेवलपमेंट के बारे में हमारा गलत स्टेटमेंट है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।